स्वागत है आपका अपने ही YouTube channel I to study team पर, जहां पर आपको हर प्रकार की जानकारी प्राप्त होती है। मैं आपके साथ रामकुमारी राजपूत। 25 January 2022 के first shift के क्वेश्चन करेंगे दोस्तों MP police constable 2022 के। चलो था आज अटल बिहारी वाजपेयी जी का जन्म कब हुआ था? 25 दिसंबर 1924 को ग्वालियर में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, काली खांसी को क्या कहा जाता है? काली खांसी को क्या कहा जाता है? पर्टयूसिस कहा जाता है, पर्ट्यूसिस। यदि दोस्तों आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि अगली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इनकम टैक्स अधिनियम 1961 कब लागू हुआ था? 1 अप्रैल उन्नीस सौ बासठ को लागू हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमरे के तापमान पर कौन सी धातु द्रव अवस्था में पाई जाती है? पारा। मणिपुर की राजधानी क्या है? इम्फाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था आज, मध्य प्रदेश में स्वरोजगार योजना चलाई गई, उसमें से कितना पैसा लगाया जाता हुआ? 112 करोड़ के बजट से नई स्वरोजगार योजना चलाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेगम हजरत महल का किला कितने खंड का है? बेगम हजरत महल में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का लखनऊ से नेतृत्व किया था। क्या है? यदि दोस्तों आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। स्टूडेंट्स से पूछा था जो कि पेपर देकर आते हैं ना, उनसे वो क्वेश्चन बता देते हैं, ऑप्शन नहीं बता पाते। जल्दी से पेपर देकर निकलते हैं, हम उनसे पूछते हैं पोंगल त्यौहार कितने दिनों का होता है? चार दिनों का होता है। और दोस्तों मैं जी आज के ही पेपर के हैं दोस्तों क्वेश्चन 25 January 2022 के first shift के क्वेश्चन है दोस्तों। मैंने स्टूडेंट से पूछा था, ऑप्शन नहीं बता पाती, वो ओनली क्वेश्चन बता पाती हैं, क्योंकि वो ऑप्शन याद करके थोड़ी आते हैं, क्वेश्चन का तो उन्हें मालूम रहता है क्योंकि उन्हें आंसर किया था इसलिए। दादा भाई नौरोजी से संबंधित क्वेश्चन आया था, स्पष्ट क्वेश्चन पता नहीं क्या आया था, लेकिन तो इनके बारे में जानकारी देख लेते हैं, जो ऑप्शन में आया वो आप टिक कर देना। इनका जन्म 4 सितंबर 1825 को हुआ था। यह ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स में चुने गए प्रथम भारतीय थे। ओल्ड मैन ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है। कांग्रेस शब्द दादा भाई नौरोजी द्वारा दिया, दिया गया था। दोस्तों कांग्रेस शब्द, कांग्रेस शब्द दादा भाई नौरोजी द्वारा दिया गया था। पुस्तक का नाम है poverty and un British rule in India. चलो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आता है। दोस्तों वीडियो को शेयर किया करें जिससे कि इस वीडियो का लाभ आपके दोस्त भी उठा सकें। यदि जिनका पेपर हो गया है उनके लिए भी वो देख सकते हैं अपने कितने क्वेश्चन सही हुए हैं, और यदि जिनका पेपर नहीं हुआ है उनको क्वेश्चन रिपीट होने लगे हैं, क्वेश्चन शायद उनके पेपर में आ जाए, जैसे कि एक एक नंबर का बहुत महत्व होता है दोस्तों। इसका आंसर है दोस्तों मुक्केबाजी, बॉक्सिंग।
नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, आर्थ्रोपोडा से संबंधित आया था दोस्तों, जो कि मैंने पिछले पेपर में भी करवाया पर मैं, और ये पिछले पेपर में भी पूछा गया। आर्थ्रोपोडा का शरीर तीन भागों में विभाजित होता है, सिर, वक्ष और एवं उदर। सिर, वक्ष, उदर। आगे है, पास संधि युक्त होती हैं, तिलचट्टा, झींगा, मछली, केकड़ा, खटमल, मक्खी, मच्छर, मधुमक्खी, टिड्डी आदि। यह जंतु जगत का सबसे बड़ा समूह है। याद रखना दोस्तों, ये यह जंतु जगत का सबसे बड़ा समूह है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चांदी का काला होना किस क्रिया का उदाहरण है? चांदी का काला होना किस क्रिया का उदाहरण है? रासायनिक अभिक्रिया। और इनके बारे में जानकारी है, चांदी वायु में उपस्थित, चांदी वायु में उपस्थित हाइड्रोजन सल्फाइड के साथ क्रिया करने से काली पड़ जाती है। यदि दोस्तों आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और कमेंट कर कर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। जल्द ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। यदि दोस्तों आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि मैं अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और मैं सेकंड शिफ्ट के पेपर भी डालूंगी दोस्तों, 25 January 2022 के सेकंड शिफ्ट के पेपर भी डालूंगी।